स्वागत है आप सभी का AP GYAN चैनल के न्यूज़ सेक्शन में। भारत का चीन के खिलाफ छोटे छोटे कदम अब चीन पर भारी पड़ने लगा है। जैसा कि आपको पता है, चीन और भारत के बीच बॉर्डर पर टेंशन के बाद मोदी सरकार ने कुछ ऐसे कदम उठाए, जैसे कि चीनी कंपनियों को भारत में भागीदारी से बंद करना, चीनी ऐप को बंद करना और इसके साथ ही साथ भारत के सरकारी कामों में चीनी कंपनियों की भागीदारी को बंद करना। लेकिन कुछ मंदबुद्धि लोगों ने बिना सोचे समझे मोदी सरकार के इन छोटे छोटे कदमों का मजाक उड़ाया और बोला, इससे ज़्यादा चीन को कुछ नहीं होने वाला है, इससे चीन को नुकसान नहीं होने वाला, बल्कि इससे भारत को ही ज़्यादा नुकसान होगा। लेकिन आज एक ताज़ा खबर आई है, जिसे सुनकर खुद चीनी राष्ट्रपति जिनपिंग की आंखों से नींद उड़ गई है और साथ ही साथ भारत में मौजूद कुछ तथाकथित बुद्धिजीवियों के मुंह पे तमाचा भी है। जैसा कि आपको पता है, चीनी मीडिया कभी भी अपना नुकसान दुनिया को नहीं बताती, लेकिन साउथ कोरिया की मीडिया ने खुलासा कर दिया है कि चीन के विरोधी भावनाओं की वजह से चीन को लगभग 680 अरब डॉलर का नुकसान हुआ है और यह नुकसान पाकिस्तान के कुल जीडीपी के दोगुने से भी ज़्यादा है। भारत सरकार का आत्मनिर्भर कदम और चीनी सामानों की बहिष्कार की मुहिम की वजह से साथ ही साथ दुनिया भर में फैले चाइनीज कंपनियों के प्रति आक्रोश के कारण चीन के राष्ट्रपति जिनपिंग ने यह स्वीकार किया है कि दुनिया में कोई भी देश अकेले आगे नहीं बढ़ सकता। जिनपिंग ने एक सेमिनार में बोलते हुए स्वीकार किया कि पूरे विश्व में चीन के सप्लाई चेन को गहरी चोट लगी है और पूरी दुनिया में चीनी कंपनियों को मुश्किल का सामना करना पड़ रहा है और अपने चीनी नागरिकों को बोला है कि चीन सबसे मुश्किल वक्त में चल रहा है। चीनी समाचार पत्र ग्लोबल टाइम्स ने चीनी सरकार के हवाले से कहा है कि आने वाला टाइम चीन के लिए काफ़ी डिफ़िकल्ट होने वाला है और चीन को इसका सामना करने के लिए तैयार रहना पड़ेगा। इस समय दुनिया में चीन के खिलाफ माहौल तैयार है और ऐसा माहौल चीन ने कभी अपने इतिहास में नहीं देखा। मीडिया एक्सपर्ट की माने तो चीन की हालत अभी बहुत ही ख़राब चल रही है। चीन के अंदर काफ़ी असंतोष का माहौल चल रहा है और चीनी कंपनियों का बुरा हाल है और चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने इसी असंतोष भरी माहौल को शांत करने की कोशिश की है अपने इस सेमिनार से। अभी चीन का 680 अरब डॉलर का नुकसान तो सिर्फ एक ट्रेलर है और यह नुकसान बहुत ही ज़्यादा बढ़ सकता है अगर चीन अपनी आदतों में सुधार नहीं करेगा और फिर चीन का जो सपना है वह वर्ल्ड लीडर बनने का धरा का धरा रह जाएगा। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। प्लीज़ हमारा हौसला बढ़ाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। Thank you, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।